हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।
रागिनी की शादी को तीन महीने हो गए थे। उसका पति आकाश, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर था, वो उसे बहुत ही प्यार करता था। आकाश बहुत ही मजाकिया किस्म का लड़का था। रागिनी को वो हमेशा हंसाते रहता। आकाश को सरप्राइज़ देना भी बहुत पसंद था। वो रागिनी के लिए कभी फूलों का गुच्छा ले आता तो कभी कानों के झुमके तो कभी कुछ और। वो पिछले तीन दिन से बैंगलोर में था। बैंगलोर वो ऑफ़िस के काम से गया हुआ था। रागिनी उसी के बारे में सोचते हुए रात को सोने की तैयारी कर रही थी, तभी उसके मोबाइल की घंटी बजी। उसने फ़ोन उठाया तो उस पर लिखा आ रहा था, हबी कॉलिंग। अरे, तुम सोए नहीं हो अभी तक?
अरे तुम्हारे बिना मुझे नींद कहाँ आती है मेरी स्वीट वाइफ?
बस बस, अब मस्का लगाना बंद करो।
अरे मस्का नहीं लगा रहा, सच बोल रहा हूँ। I am really very much missing you.
अच्छा तो फिर आ जाओ ना। रागिनी की बात पर आकाश हंसने लगा और कहा,
अरे ऑफ़िस वाले निकाल देंगे आऊँगा तो। <laughs>
इतना डर ऑफ़िस वालों का, चलो फिर रहने दो तुम, मैं अकेले ही सो जाती हूँ।
अच्छा एक काम करो, तुम अपनी आँखें बंद करो, मैं आ जाऊँगा।
क्या आकाश, अभी बच्चों वाला मज़ाक करोगे?
अरे आँखें बंद करो तो।
रागिनी ने अपनी आँखें बंद कर ली। लो, कर ली आँखें बंद, अब क्या करना है?
अरे ऐसे नहीं, चलो अब उठो और दरवाज़ा खोलो।
क्या आकाश, तुम भी ना?
अरे जाकर देखो तो दरवाजे पर, तुम्हारे लिए क्या सरप्राइज़ है।
रागिनी ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, आकाश दरवाजे पर खड़ा था। रागिनी ने उसे आश्चर्य से देखा और उसके गले से लिपट गई। तो तुम यहाँ बाहर से कॉल कर रहे थे मुझे। इससे बेहतरीन सरप्राइज़ मेरे लिए क्या हो सकता है? आई लव यू आकाश, मैं तुम्हें बहुत मिस कर रही थी।
<laughs> आई लव यू रागिनी. और हाँ घर के अंदर चलें। इस तरह गले लगा रखा है तूने मुझे। किसी ने देख लिया तो क्या कहेंगे?
आकाश की बात पर रागिनी मुस्कुराने लगी। दोनों की लाइफ इसी तरह खुशी खुशी बीत रही थी। दोनों के हर पल में बहुत सारा प्यार था, लेकिन एक अनचाही मुसीबत छिपकर उन दोनों की हर एक गतिविधि पर नज़र रखे हुए थी। आकाश कब ऑफ़िस जाता है, वो कब ऑफ़िस से आता है। रागिनी घर में कब अकेली होती है और वो कब मार्केट जाती है। एक एक बात का उसे पता था। इस बीच आकाश को एक बार फिर से ऑफिशियल काम करने के लिए एक महीने के लिए सिंगापुर जाना था। उसने जैसे ही ये बात रागिनी को रेस्टोरेंट में खाते खाते बताई, एक महीने के लिए? वो भी सिंगापुर? तुम्हारे बिना मैं कैसे रहूँगी आकाश?
अरे बहुत बड़ा मौका दिया है कंपनी ने। जानती हो, अपनी कंपनी सिंगापुर में अपना ब्रांच खोल रही है और सारी की सारी ज़िम्मेदारी मेरे ऊपर है। सब कुछ सही रहा तो मेरा प्रमोशन तो होगा ही, अच्छी खासी सैलरी भी बढ़ जाएगी।
वो सब ठीक है आकाश, लेकिन यहाँ तुम्हारे बिना एक पल भी नहीं कटता। एक महीना कैसे काटूँगी?
ठीक है तो मैं मना कर देता हूँ ऑफ़िस वालों को।
नहीं जाओ। नहीं तुम जाओ, मैं मैनेज कर लूँगी। ये कहते हुए रागिनी ने आकाश को गले लगा लिया। आकाश को सिंगापुर गए हुए एक सप्ताह हो गए थे।
वो नियम से हर दिन उसे कॉल करता और कहता कि वो जल्द ही काम खत्म करके आ जाएगा। एक रात की बात है। रात के बारह बज रहे थे तभी रागिनी के मोबाइल की घंटी बजती है। पहले तो रागिनी को लगा कि वो सपना देख रही है, लेकिन मोबाइल की घंटी लगातार बजती रही तो उसने नींद में ही फ़ोन उठाते हुए कहा तुम्हें नींद नहीं आ रही मेरे बिना?
नहीं रागी, मुझे तुम्हारे बिना नींद नहीं आ रही है। बहुत याद आ रही है तुम्हारी। बोलो तो आ जाऊँ।
रागी, ये शब्द सुनते ही रागिनी की नींद काफूर हो गई। वो हड़बड़ाकर बिस्तर पर उठ बैठी। उसके दिल की धड़कन ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगी। उसके माथे पर पसीने की बूंदें आ गई। उसने घबराते हुए फ़ोन पर पूछा कौन कौन बोल रहा है?
अरे, रागी, इतनी जल्दी भूल गई मुझे। कुछ ही महीने तो हुए हैं तुम्हारी शादी को। कुछ ही महीने में तुम अपने पुराने प्यार को भूल गई। उस प्यार को, जिसकी बाहों के घेरे में तुम सबसे ज़्यादा महफूज महसूस करती थी, जिसके साथ तुमने जीने मरने की कस्में खाई थी। This is not fair Ragi. This is not fair
Ragini का दिल अभी भी ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। उसके होंठ काँप रहे थे। उसके शब्द लड़खड़ा रहे थे। उसने अपने कांपते होठों से कहा दिवाकर, तुम?
<laughs> चलो, तुमने मुझे पहचाना तो। मुझे खुशी है, तुम्हें अब भी मेरा नाम याद है।
दिवाकर, तुमने मुझे फ़ोन क्यों किया? और तुम्हें मेरा ये नंबर कैसे मिला?
<laughs> अरे, हम आशिक कुत्तों की तरह होते हैं। सूंघ कर सब पता लगा लेते हैं। और तुम्हें तो पता है कि मैं तुम्हारा कितना बड़ा आशिक हूँ।
दिवाकर की इस बात पर रागिनी भड़क गई। दिवाकर, मैं एक शादीशुदा लड़की हूँ। तुम्हें शर्म नहीं आती मुझसे ऐसी बातें करते हुए? रागिनी की इस बात पर दिवाकर ठहाके लगाकर हंसने लगा। उसकी हँसी की आवाज़ रागिनी के कानों में चुभ रही थी। उसने फ़ोन रख दिया। अब ये ये कहाँ से आ गया फिर से लौट कर मेरे जीवन में? वो ये सोच ही रही थी कि तभी फ़ोन की घंटी बजी। उसने गुस्से में फ़ोन उठाया और कहा, अजीब मेंटल हो तुम। अरे क्यों कर रहे हो मुझे फ़ोन? तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती?
रागिनी, अब क्या हुआ तुम्हें? ये तुम क्या बोल रही हो?
लेकिन इस बार फ़ोन पर दिवाकर नहीं आकाश था। दूसरी तरफ़ से आकाश की आवाज़ सुन रागिनी का दिल फिर से ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। उसने डरते डरते कहा आकाश आकाश तुम?
क्या हुआ रागिनी? तुम बहुत डरी हुई लग रही हो। कुछ बात है क्या? और ये तुम किसे कह रही थी कि मैं तुमसे बात नहीं करना चाहती?
क, क, कुछ नहीं आकाश। वो लगता है मैं नींद में कोई सपना देख रही थी। I am so sorry Akash.
अरे मेरे अलावा किसी और का सपना मत देखा करो। नहीं तो मेरा क्या होगा रे?
आकाश के इस स्टाइल में बोलने पर रागिनी को हँसी आ गई। कुछ देर बात करके उसने फ़ोन रख दिया। जैसे ही उसने फ़ोन रखा दिवाकर का फ़ोन फिर से आ गया। रागिनी ने गुस्से में फ़ोन उठाया। तुम पागल वागल हो क्या? क्यों कर रहे हो मुझे फ़ोन? तुम मेरा पास्ट हो पास्ट। अब मैं शादीशुदा हूँ, इसलिए प्लीज़ मुझे तंग करना बंद करो। ये कहकर वो फ़ोन काटने वाली थी कि दिवाकर ने कहा।
रागी रागी, फ़ोन मत काटना, क्योंकि अगर तुमने फ़ोन काटा तो तुम्हारी ज़िंदगी से बहुत कुछ कट जाएगा। जैसे कि आकाश, जो सिंगापुर में बैठा है।
आकाश, तुम कैसे जानते हो उसे?
<laughs> मैंने कहा ना, हम आशिक हैं, हमें सबका पता होता है।
क्या चाहते हो तुम?
तुम्हारा प्यार और पैसा दोनों। <laughs> अगर नहीं दिया तो पुराने सारे फोटोग्राफ्स सिंगापुर में आकाश की टेबल पर होंगे।
दिवाकर की बातों को सुनकर रागिनी का पारा फिर से चढ़ गया। बहुत ही लीचड़ किस्म के आदमी हो तुम। वो तो सही समय पर मुझे तुम्हारी असलियत का पता लग गया और मैंने तुम्हें छोड़ दिया।
रागी, मैं जोंक हूँ जोंक, मुझे कोई नहीं छोड़ता। अलबत्ता मैं दूसरे के जीवन से खुशियाँ चूस चूस कर उसमें गम भर देता हूँ। <laughs>
दिवाकर ने रागिनी से पचास हज़ार रुपए मांगे और उसे मिलने के लिए सनराइज होटल में बुलाया। न चाहते हुए भी अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बचाने के लिए रागिनी मजबूरी में सनराइज होटल दिवाकर से मिलने पहुँची। दिवाकर ने जैसे ही रागिनी को देखा, उसने उसे गले लगाने की कोशिश की, लेकिन रागिनी ने उसका हाथ झटक दिया। ये क्या बदतमीजी है? दूर हटो मुझसे।
बदतमीजी नहीं, ये मेरा प्यार है।
अपना प्यार तुम अपने पास रखो, मैं शादीशुदा हूँ।
अरे शादीशुदा हो तो और भी अच्छा है ना। आराम से दोनों प्यार करेंगे। तुम्हारे आकाश को पता भी नहीं चलेगा। चलो अब तड़पाओ मत, गले लग जाओ यार मेरे।
दिवाकर ने रागिनी को फिर से गले लगाने की कोशिश की। उसकी इस हरकत पर रागिनी को बहुत गुस्सा आया और उसने खींचकर उसे तमाचा मार दिया। बेशर्म आदमी, अपनी हद में रहो। मैं यहाँ आ गई, इसका यह मतलब मत निकालो कि मेरे दिल में तुम्हारे लिए कुछ है। मैं यहाँ सिर्फ़ इसलिए आई हूँ कि मेरी शादीशुदा ज़िंदगी को तुम्हारे जैसे नीच आदमी की बुरी नज़र से बचा सकूँ। और हाँ ये रहे पचास हज़ार रुपए। ये कहते हुए उसने पचास हज़ार रुपए दिवाकर के मुँह पर मारे और वहाँ से निकल गई। लेकिन जैसे ही वो घर पहुँची, उसने देखा कि आकाश सिंगापुर से लौट कर आ गया है। उसे देखकर उसके चेहरे का रंग उड़ गया। आकाश, तुम तुम कब आए?
क्या हुआ रागिनी? मुझे देखकर तुम इस तरह चौंक क्यों गई? क्या तुम खुश नहीं हो मेरे आने से?
खुश? हाँ हाँ खुश हूँ ना, बहुत खुश हूँ।
तुम्हें देखकर लग नहीं रहा है रागिनी। कुछ बात है क्या? कहीं तुम मुझसे कुछ छिपा तो नहीं रही हो?
नहीं नहीं, तुम्हें, मैं क्या छुपाऊँगी तुमसे?
खाओ मेरे सर की कसम।
ये क्या बच्चों वाली बात है आकाश?
रागिनी, ये माना कि हमारी शादी को बहुत दिन नहीं हुए हैं, लेकिन मैं तुम्हारे चेहरे को देखकर, तुम्हारी बातों को सुनकर पता लगा सकता हूँ कि तुम परेशान हो। बोलो ना रागिनी, क्या बात है?
आकाश की बातों को सुनकर रागिनी उसके गले लगकर रोने लगी और उसे दिवाकर की सारी बात बता दी। आकाश, मैंने कुछ गलत नहीं किया है। मैं तुम्हें खोने से डरती हूँ, इसलिए उससे मिलने गई और उसे पैसे दिए। मुझे माफ़ कर दो आकाश, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं था।
रागिनी, तुम्हें मुझे ये बात पहले ही बतानी थी, लेकिन कोई नहीं, तुमने मुझे सब कुछ सच सच बता दिया। यह बहुत बड़ी बात है। देखो रागिनी।
पति पत्नी का रिश्ता विश्वास पर टिका होता है और ये विश्वास है तो छोटा शब्द, लेकिन सारी कायनात इसी पर चलती है।
वो ये बात कर ही रहा था कि दिवाकर का कॉल फिर से आ गया। आकाश ने इशारे में रागिनी को कहा कि फ़ोन को स्पीकर मोड में कर दे।
रागिनी, तुम मुझे थप्पड़ मारकर तो आ गई, लेकिन तुम्हें पता नहीं है कि इस थप्पड़ की कीमत क्या होने वाली है। मैं तुम्हारा हंसता खेलता परिवार बर्बाद कर दूँगा। तुम्हारी सारी फ़ोटो आकाश को तो जाएँगी ही, इंटरनेट पर भी उन्हें वायरल कर दूँगा। <laughs> तुम्हें जो करना है कर लो दिवाकर, लेकिन हमारा परिवार बर्बाद नहीं होगा, क्योंकि जहाँ विश्वास होता है ना, वहाँ तुम जैसे दुष्ट अपने मंसूबे में कभी कामयाब नहीं होते। और हाँ, तुम्हारी सारी बातें रिकॉर्ड हो गई हैं और तुम्हारा चेहरा बेनकाब हो गया है, और अब इस चेहरे को पुलिस सबके सामने लाएगी, समझ गए?
दिवाकर को उम्मीद नहीं थी कि वो अपने जाल में खुद फंस जाएगा और आकाश रागिनी का सब कुछ जानते हुए भी साथ देगा। बहरहाल, पुलिस ने दिवाकर को ब्लैकमेल के जुर्म में गिरफ़्तार कर लिया और उसे जेल भेज दिया। रागिनी और आकाश के बीच अब पहले से भी ज़्यादा प्यार था। बहुत बहुत सारा प्यार।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।